अपने अपने नागरिकों को सो करोड वैक्सिन डोड लगाई हैं और वो भी मुक्त बिना पैसा लिए साथियों सो करोड वैक्सिन डोड का एक प्रभाव ये भी होगा कि दुनिया अब भारत को कोरोना से जादा सुरक्षित मानेगी एक फार्मा हप के रुप में भारत को दुनिया में जो स्विक्रूती मिली हुई है उसे और मजबूती मिलेगी पूरा विश्व आज भारत की इस ताकत को देख रहा है मैसूस कर रहा है साथियों भारत का वेक्सिनेशन अभ्यान सबका साथ सबका विकास सबका विश्वास और सबका प्रयास का सबसे जीवन उधारन है कोरोना महामारी की सुरुवात में ये भी आशंका व्यक्त की जा रही थी कि भारत जैसे लोक्तंत्र में इस महामारी से लड़ना बहुत मुश्किल होगा भारत के लिए भारत के लोगों के लिए ये भी कहा जा रहा था कि इतना संयम इतना अनुशातन यहां कैसे चलेगा लेकिन हमारे लिए लोक्तंत्र का मतलब है सबका साथ सबको साथ लेकर देश ने सबको वैक्सिन मुक्त वैक्सिन का अभ्यान शुरुई किया गरीब अमीर गाव शहर दूर सुदूर देश का एकी मंत्र रहा कि अगर बिमारी भेजभाव नहीं करती तो वैक्सिन में भी भेजभाव नहीं हो सकता इसलिए यह सुनिश्चित किया गया कि वैक्सिनेशन अभ्यान पर वी आएपी कल्चर हावी नहों कोई कितने ही बड़े पत्पर क्यों न रहा हो कितना ही धनी क्यों न रहा हो उसे वैक्सिन सामान्य नागरिकों की तरह ही मिलेगी साथियों हमारे देश के लिए ये भी कहा जा रहा था कि यहां जादातर लोग टीका लगवाने के लिए आएंगे ही नहीं दुनिया के कई बड़े विक्सित देशों में आज भी वैक्सिन हेजिटेंसी एक बड़ी चुनोती बन गई है लेकिन भारत के लोगों ने सौ करोड वैक्सिन डोड लेकर ऐसे लोगों को निरुत्तर कर दिया है साथियों किसी अभियान में जब सबका प्रयास सबका प्रयास जुड़ जाता है तो परण अद्भूत ही होते हैं हमने महामारी के खलाब देश की लड़ाई में जन भागीदार को अपनी पहली ताकत वराया कर दो कर दो